हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री महाकाल। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, बहुत ही स्पेशल होने वाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे अगले कुछ घंटों में आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है और आखिर क्या होने वाला है अगले कुछ घंटों में, आखिर क्या है जिसे आपकी ज़िंदगी में होने से कोई रोक नहीं सकता। तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों, तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर दो मंदिर आपको दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट देखिए थोड़ा ब्राउन कलर में है, वुडन कलर में, सेकंड रेड कलर में है। तो इन दोनों में से कोई एक जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे उसे चूज़ कर लीजिए। उसके बाद हम देखते हैं Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं। फर्स्ट नंबर का मंदिर जिसने भी चूज़ करना है उनके लिए देखते हैं कुछ घंटों में आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है, क्या कह रहे हैं Tarot कार्ड आपके लिए। अपनी क्षमता के अनुसार आपको मेहनत करनी है, ना कम करनी है और ना ही ज़्यादा करनी है। परिस्थिति को बदलने की कोशिश की जाएगी। अवसर आपको बहुत आसानी से मिलने वाले हैं। अगले कुछ घंटों में कुछ ऐसी उपलब्धियां आपको मिलने वाली हैं, कुछ ऐसी खुशखबरी मिलने वाली है जिसे जानकर सुनकर आपका मन प्रसन्नचित्त होने वाला है। आपकी तैयारी बड़ी ही खास होने वाली है, जिस वजह से अवसर आपको एक से एक मिलने वाले हैं। अभी के समय में जो भी आप प्रयत्न करेंगे उससे आपके जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव आपको अगले कुछ घंटों में देखने को मिलेगा। करियर संबंधी कुछ योजनाएं हैं जिनके बारे में जो कन्फ्यूज़न था माइंड में, जो प्रॉब्लम्स थी वो काफ़ी हद तक दूर होने वाली, कन्फ्यूज़न क्लियर होने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों देखिए, अगले कुछ घंटों की अगर बात करें तो पुरानी बातों की जो चिंता है उस वजह से आप वर्तमान पर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। अगले कुछ घंटे तो दूर की बात है। जिन बातों को आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, जिन बातों की वजह से आपको टेंशन हो रही है, पहले तो ये देखिए क्या उसका वर्तमान से या पास्ट से कोई लेना देना है। अगर पास्ट से उसका कोई लेना देना नहीं है, कोई रीज़न ही नहीं है उसका, आपकी लाइफ में कोई मतलब ही नहीं है अब, तो उस चीज़ को आपको वहीं इग्नोर करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि अब पछताने से, रोने से या टेंशन लेने से कुछ नहीं होना। जो जीवन में चला गया उसे जाने दीजिए। देखिए, बार बार आप उनका सामना कर रहे हैं, बार बार थॉट आ रही है, तो ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट कंडीशन रहती है जो आपके माइंड में नेगेटिविटी को उपजती है। नेगेटिविटी को आपको अपने माइंड से निकालना है और ऐसी बातों को अगर आप अपने माइंड में रख रहे हैं तो वो नेगेटिविटी को जाने नहीं देती है।
जीवन में कुछ अटकी हुई बातें हैं जो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही, कुछ प्रॉब्लम चल रही है आपकी लाइफ में दोस्तों, तो प्लीज़ बड़े बुजुर्गों के साथ, अपने मित्रों के साथ थोड़ा शेयर करिए, क्योंकि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे सिर्फ आपकी मेंटलिटी की वजह से। आप बहुत कुछ करना चाहते हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटियाँ भी मिलती हैं आपको लाइफ में, बहुत कुछ आता भी है आपको, काफ़ी स्किल्स हैं आपके अंदर, काफ़ी एबिलिटी है आपके अंदर, हुनर है आपके अंदर, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ दोस्तों अपनी जीवन की कुछ ऐसी बातों की वजह से जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान करे। मानसिक रूप से जो तकलीफ़ आपको हो रही है उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश करें। हो सके तो मेडिटेशन और योगा का सहारा ले, सुबह जल्दी उठने की आदत डाले, मॉर्निंग वॉक पर जाने की आदत डाले, लेकिन जितना हो सके मेडिटेशन और योगा करने की आदत डालनी होगी। आपके द्वारा जो भी प्रयत्न किए जाएंगे, जो भी कोशिशें की जाएगी, उसकी बहुत बड़ी सफलता आपको हासिल होगी। चाहे आप कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो एग्ज़ाम आप क्लियर कर पाएंगे, कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं इंटरव्यू क्लियर हो पाएगा, कोई रिश्ता आपके लिए आ रहा है तो वो रिश्ता भी सक्सेस होने वाला है। अविवाहित लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाली है। जिस व्यक्ति को आप पसंद करते हैं उस व्यक्ति की तरफ से आपको रिस्पॉन्स मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल में ज़रूरी है अपने करियर पर कंसंट्रेट करना। जो व्यक्ति अपने करियर पर कंसंट्रेट करता है, जो अपने करियर को रिस्पॉन्स देता है, जो अपने करियर के बारे में सोचता है, वो व्यक्ति हमेशा जीवन में रिलेशनशिप से जुड़ी उलझन से दूर रहता है। पैसों से संबंधित बहुत बड़ी चिंता आपकी दूर होने वाली है। अगले कुछ घंटों में काफ़ी टेंशन है कुछ पैसों से, फाइनेंस से रिलेटेड, तो वो दूर होने वाला है। अपनी कोशिशों को बढ़ाने की ज़रूरत है। आपके जीवन को एक नई दिशा मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अगले कुछ घंटों में किसी व्यक्ति के द्वारा एक नया मार्गदर्शन मिलने वाला है जो आपकी लाइफ को बदलने में आपकी काफ़ी हद तक मदद करेगा। अभी से इस परिवर्तन के लिए आप खुद को तैयार रखें, आप खुद को फ्रीडम रखें, खुद को प्रिपेयर रखें कि यार मुझे जीवन में अब जो भी बदलाव आएगा उसे स्वीकार करना। परिवार के लोगों के साथ काफ़ी अच्छा संबंध आपके बनने वाले हैं। काम में रुचि आपकी बढ़ रही है, पूरा डेडिकेशन आप अपने कार्य के प्रति कर रहे हैं। बढ़ती भागदौड़ के कारण मनचाहे कार्यों पर भी थोड़ा बहुत आपका फोकस रहता है, लेकिन टेंशन होती है जो आपके लिए तनाव का कारण बन रहे हैं। अभी के समय में उन कार्यों को इग्नोर करने की कोशिश करो। जो बातें आसानी से हो रही हैं उनके लिए थोड़ा पॉजिटिव रहें, नेगेटिव नहीं सोचना है। जो कार्य हो रहे हैं उनके लिए पॉजिटिव सोचना और जो नहीं हो रहे उन्हें इग्नोर करना, ठीक है। ऐसे ही अगर आपने लाइफ चलती रही तो आपकी लाइफ में एक दिन आपको बहुत बड़ा सरप्राइज मिलेगा दोस्तों। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं दोस्तों क्या कह रहे हैं यूनिवर्स, Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं। कुछ घंटे में आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है और आखिर क्या होने वाला है अगले कुछ घंटों में, किस तरह से रहने वाले हैं अगले कुछ घंटे आपके लिए।
सबसे पहले तो एक चीज़ बता दें दोस्तों, अगर कमेंट सेक्शन में कोई व्यक्ति अपना व्हाट्सएप ग्रुप आपके साथ शेयर करता है, कोई नंबर आपको देता है, तो प्लीज़ ऐसे लोगों से सावधान रहें। हमारे चैनल की तरफ से ऐसा कोई व्हाट्सएप ग्रुप आपको ज्वाइन करने के लिए नहीं कहा जाता। अगर कहेंगे तो इस वीडियो के माध्यम से कहेंगे। काम से ज़्यादा व्यर्थ की बातों में आप उलझे रहते हैं, बहुत ज़्यादा आलसी हो रहे हैं, इससे ऊर्जा बर्बाद हो रही है, काम तो आप ढंग से नहीं कर पा रहे हैं और मन में जो चंचलता उत्पन्न हो रही है, जो जल्दबाजी हड़बड़ाहट उत्पन्न हो रही है, उस पर काबू करने की कोशिश करें। लोगों की वजह से आपका कन्फ्यूज़न बढ़ रहा है, क्योंकि आप अपने बारे में जो कन्फ्यूज़न है आपके, उनके बारे में काफ़ी लोगों से चर्चा करते रहते हैं, उस चर्चा से और ज़्यादा कन्फ्यूज़न बढ़ रहा है। इसलिए अभी अपनी समस्याओं की चर्चा किसी और व्यक्तियों के साथ ना करें। आपका कोई रिलेटिव है, कोई पड़ोसी है, कोई क्लोज फ्रेंड है, बस एक, सभी नहीं, तो उनको आप ज़रूर अपनी समस्या के बारे में बताएं, क्योंकि जहां अलग-अलग दिमाग में आप अपनी समस्याओं को बताते हैं वहाँ अलग-अलग रिस्पॉन्स आता है, कहीं से नेगेटिव आता है, कहीं से पॉजिटिव आता है, तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए थोड़ा सा नेगेटिव रिस्पॉन्स होता है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी होगी। रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव दिख रहा है, अंदर से इनसिक्योरिटी आपकी बढ़ रही है। जिम्मेदारी और व्यक्तिगत लक्ष्य में संतुलन बनाना आपको सीखना होगा। परिवार के जिन लोगों की आपको सहायता चाहिए उनके साथ चर्चा करें, उनकी मदद जरूर मिलेगी। खुद के जीवन पर भी ध्यान दें। बहुत जल्दी आप अपनी लाइफ में अपॉर्चुनिटियाँ हासिल करने वाले, बहुत जल्दी एक ऐसा फैसला लेने वाले हैं जो आपके करियर से रिलेटेड होगा और इसमें आपको बहुत जल्दी बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे। अधिकतर बातें आपके जीवन की सरलता से होगी। आपके अंदर अहंकार ना बढ़े, बस इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि पैसा आने वाला है, पैसों की आवक बढ़ने वाली है, आर्थिक स्थिति सही होने वाली है। लेकिन जैसे जैसे फाइनेंशियल कंडीशन सुधरेगी आपके अंदर अहंकार आएगा और ये अहंकार आपके पास पैसा टिकने नहीं देगा। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि जब भी फाइनेंशियल कंडीशन सुधर रहे, अगर अगले कुछ घंटों में आपको खबर आ रही है या अभी सुधरी हुई है या सुधरने वाली है, तो अहंकार ना बढ़े। नई जिम्मेदारियां अभी ना लें। जीवन में किसी भी प्रकार का नया बदलाव अगर आप करना चाहते हैं तो पॉजिटिव रखें, हर बदलाव को पॉजिटिव वे में लें। कठिन समय में जिन लोगों का आपको साथ प्राप्त हुआ है, जो लोग आलोचना करते हैं उनके लिए सतर्क रहें। अभी थोड़ा सा आपको लग रहा है कि लोग आलोचना कर रहे हैं, हम परिस्थितियों का सामना कैसे कर पाएंगे, हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, तो ये चीज़ें धीरे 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 सही होती जाएगी। पुरानी बातों में अटके रहने से वर्तमान पर ध्यान देना आपके लिए संभव नहीं है दोस्तों। भावनाओं से अधिक प्रैक्टिकल बातों पर जोर देने की कोशिश करें। जब तक आप खुद की परिस्थिति को बदलने की कोशिश नहीं करेंगे तब तक समस्याएं आती रहेगी। जो बातें आपके लिए रुकावट बन रही हैं उन्हें दूर करने का उपाय आपको प्राप्त होगा। परिवार के लोगों के साथ करीबी महसूस होने लगेगा। आपसे उम्र में छोटे लोगों का साथ आपको मिलेगा और साथ में नई बातें भी आपको सीखने को मिलेगी।
इसी के साथ दोस्तों कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। घर पर अचानक से मेहमानों का आना जाना होगा, किसी व्यक्ति से खुश खबर प्राप्त होगी, अन्य लोगों की प्रगति देखकर आपको भी प्रेरणा मिलेगी। आप मेहनत के साथ काम करने की कोशिश करेंगे। पुराने अनुभवों से जो सीख आपको प्राप्त हुई है वो सीख अब आप यूज़ करने वाले हैं। थोड़ा समय एकांत में बिताएं, लक्ष्य के बारे में सोचें, योजनाओं में बदलाव आ रहा है, धीरे से काम लें। बहुत जल्दी आपकी लाइफ में इतना बड़े परिवर्तन आने वाला है, इतनी बड़ी खुशखबरी आने वाली है जिसे जानकर आप हैरान होने वाले। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।